टॉपिक है Alternating Voltage एंड करंट। क्या मतलब होता है, पहले तो आप थ्योरी समझ लीजिएगा। जब किसी कॉइल को अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाए तो आप जानते हैं उस कॉइल से मैग्नेटिक लाइंस पास होती हैं, इसको कहा जाता है मैग्नेटिक फ्लक्स। ठीक है, अब अगर उस कॉइल को आप घुमाना शुरू करिए उस मैग्नेटिक फील्ड में, तो मैग्नेटिक लाइंस जो पास होंगी उनकी संख्या यानी फ्लक्स चेंज होगा। और मिस्टर कौन थे, फैराडे, उन्होंने कहा फ्लक्स चेंज होगा तो एक ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। ईएमएफ इंड्यूस होगा मतलब क्या होता है, एक्चुअली जब फ्लक्स चेंज होता है तो कॉइल उस फ्लक्स चेंज को अपोज करती है। तो अपोज करने का तरीका क्या होता है कि वो एक ऐसा करंट डेवलप करती है, ऐसा करंट डेवलप करना चाहती है कि वो वैसा मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करे कि उस अपोजिशन को कैंसिल करे, सॉरी उस चेंज को वो कैंसिल करे। ठीक है, तो वो अपने इलेक्ट्रॉनों को ऑर्डर करती है, ओ सभी लोग चलो करंट फ्लो हो जाओ, तो इलेक्ट्रॉन चलना शुरू कर देते हैं। लेकिन मजबूरी है कि सर्किट बीच में कहीं ब्रेक है मान लिया, तो इलेक्ट्रॉन चलना तो शुरू कर देते हैं, एक तरफ पॉजिटिव चार्ज एक तरफ नेगेटिव चार्ज। तो जब एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव तो क्या डेवलप हो गया, ईएमएफ एक इंड्यूस हो गया। लेकिन सर्किट कंप्लीट होगा तो करंट फ्लो होगी, अदरवाइज नहीं होगी। तो उसी इंड्यू-, उसी इंड्यूस्ड ईएमएफ को निकालना है, उसी को हम Alternating Voltage कहते हैं। नहीं, Alternating Voltage का दो दूसरा कारण है, अभी उसके बारे में बात की जाएगी। तो पहले इंड्यूस्ड वोल्टेज की बात कर लेते हैं। तो आप जान कहेंगे कि व्हेन, आ, हम डायग्राम नहीं बना रहे हैं, डायग्राम आप जानते हैं कि जब कोई कॉइल किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखी है और मान लिया कि कॉइल का जो एरिया वेक्टर है, हमने माना कि A is the area of the coil, A क्या है, एरिया ऑफ कॉइल, और मैग्नेटिक फील्ड कितना है, मैग्नेटिक फील्ड कितना है वो बी है। और हमने माना कि मैग्नेटिक फील्ड की जो थीटा है वो एंगल बिटवीन, थीटा क्या है, एंगल बिटवीन किसके किसके बीच एंगल है, angle between area vector, area vector and magnetic field. तो अब, अब क्या हो रहा है कि ये कॉइल मैग्नेटिक फील्ड में रखी हुई है, डायग्राम नहीं बना रहा हूँ, डायग्राम आप जानते हैं, बना चुके हैं इसके पहले। तो अब इस कॉइल के अंदर से मैग्नेटिक फ्लक्स पास होगा, तो magnetic flux linked with the coil, linked with the coil, with the coil, phi B. Magnetic flux का फार्मूला क्या होता है, B dot A, B dot A, या हम कह सकते हैं बी ए कॉस थीटा। ठीक है, अब हमने कहा कि suppose this coil is rotating in the magnetic field with angular velocity omega, यानी ओमेगा है एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी, ये ओमेगा है। तो ये बी ए कॉस थीटा है। थीटा को क्या ले सकते हैं आप, B A cos theta is what, omega T. तो ये फाइव बी हो गया। हमने कल जो न्यूमेरिकल डिस्कस कर रहे थे उसमें इस टॉपिक को हमने प्रूव भी कराया था, रफली प्रूव कराया था, ठीक है। अब because this coil is rotating in the magnetic field, तो मतलब कि उस कॉइल से भाई ऐसे वाले कॉइल रखी है, ये मैग्नेटिक लाइंस पास हो रही हैं, अगर कॉइल को रोटेट करोगे तो फ्लक्स की संख्या चेंज होगी। अब सोच रहे हो और रोटेट करने वाला, अब हाथ ज़्यादा तो रोटेट हो पाएगा, ठीक है। तो rate of change of magnetic flux क्या होगा, rate of change of magnetic flux, change of magnetic flux D phi B upon D T, मतलब इसको टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। अच्छा, डिफ्रेंशिएट करने में मैथमेटिक्स वाले बहुत तेज होते हैं, डिफ्रेंशिएट करना है, जैसे बायोलॉजी वाले नहीं समझ पाए, अरे वो भी जानते होंगे। तो B A cos omega T का डिफ्रेंशिएशन होता है minus omega sine omega T, तो minus omega sine omega T. अब जब ये फ्लक्स चेंज होगा तो कौन बाहर निकल के आएगा, फैराडे साहब। उन्होंने क्या कहा था कि अगर कोई कॉइल किसी मैग्नेटिक फील्ड में ऐसे रखी हुई है, चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में रखी हुई है या मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट हो रही है, देन फ्लक्स विल चेंज. तो the induce by Faraday's law, by Faraday's law, Faraday's law, induced EMF, induced EMF in the coil, in the coil, इसको इंडिकेट आप ई से भी कर सकते हैं, वी से भी कर सकते हैं, क्योंकि ईएमएफ वोल्टेज है। तो जैसे किसी किसी बुक में उन्होंने इस प्रकार से ई बनाया हुआ ही है, ये वाला ई बना दिया, ठीक है। तो आप फिलहाल यहाँ पर वी से इंडिकेट करिए इसको, इंड्यूस्ड ईएमएफ कहिए या इंड्यूस्ड वोल्टेज कहिए, इंड्यूस्ड वोल्टेज, क्योंकि वी से लिखना थोड़ा सा आसान हो जाएगा, तो हम वी लिखते हैं। क्या होगा, माइनस, अच्छा इसमें मान लीजिए एन टर्न्स हैं, अगर एन टर्न्स हैं कॉइल में तो क्या फॉर्मूला होता है, minus N D phi B upon D T. Put the value of D phi B upon D T minus B omega sine omega T, तो that will come N B A omega sine omega T. तो ये इंड्यूस ईएमएफ है, कंफ्यूज मत होइएगा, इसको कहीं कहीं पर कैपिटल ई लिखा गया है, ठीक है, कहीं कहीं पर स्मॉल ई लिखा गया है, हम फिलहाल कैपिटल वी लिख रहे हैं। नाम से क्या होता है, नाम तो हमारे कुत्ते का भी बादशाह है, नोट करिए इसको।
यानी कि V is equal to क्या आया, V is equal to क्या आया, N B A omega sine omega T. यानी कि यहाँ पर जो कॉइल रोटेट हो रही है, ये जो V की वैल्यू है किस चीज़ पर डिपेंड कर रही है, यानी किस चीज़ के चेंज होने से वो चेंज होगा। N तो चेंज नहीं होगा, B नहीं होगा, A नहीं होगा, ओमेगा नहीं होगा, चेंज कौन होगा, T, ठीक है। और T बोले तो एंगल ऑफ द साइन, और साइन की अधिकतम वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो दोनों, हाँ, लेकिन हम अधिकतम बोले तो वही करो। अच्छा, हमने कल कहा था ना, तो maximum value of sine omega T क्या होता है, वन। साइन ओमेगा टी मैं बोल क्या रहा हूँ, sine omega T. So maximum value of EMF, maximum value of EMF क्या होगा, वैल्यू ऑफ ईएमएफ, तो, तो इसको हम इंडिकेट करेंगे किससे, वी नॉट से, is equal to N B A omega. तो ये आपको डब्लू नहीं है भाई साहब, डब्लू जो होता है ना, डब्लू समझ लीजिए कि जाड़े में बाहर निकल आया और जाड़ा बहुत है तो कांपेगा ना, तो कैसे होगा, ऐसे सिकुड़ जाएगा, है। तो जड़ाता हुआ डब्लू दैट इज ओमेगा, ठीक है, वो ओमेगा है। सो बाई इक्वेशन वन we बराबर क्या होगा, V naught sine omega T, ठीक है। तो ये आपका अल्टरनेटिंग है, ये मालूम नहीं हमको, ये इंड्यूस्ड वोल्टेज है, अभी अल्टरनेटिंग है, चेंज हो रहा है, इसके बारे में बात अभी हम कर रहे हैं, नोट करिए इसको। देखिए इस ओमेगा को हम टाइम के रेस्पेक्ट में लिखना चाहें तो साइन ओमेगा को कर सकते हैं two pi by capital T into small T, ये वी हो गया। अब मैं स्मॉल टी की वैल्यू रखूंगा, भाई हमको चेंज कौन हो रहा है यहाँ पर, कॉइल के घूमने के साथ साथ चेंज कौन हो रहा है, स्मॉल टी के साथ साथ स्मॉल टी चेंज हो रहा है ना, तो स्मॉल टी की वैल्यू हम किसके टर्म में लिखेंगे, कैपिटल टी के टर्म में, ठीक है। और वी की वैल्यू हम निकालेंगे तो इसका हम तब ग्राफ प्लाट कर पाएंगे। वो अलग की बात है कि हमको साइन का ग्राफ मालूम है, लेकिन बायोलॉजी वालों को नहीं मालूम है, और मालूम मैथ वालों को भी नहीं है, नहीं एक आध लोगों को मालूम है, वो कहें, हमें मालूम है, बता रहे हो कहानी। स्मॉल टी की वैल्यू रखते हैं और कैपिटल सॉरी वी की वैल्यू निकालते हैं। अब स्मॉल टी की वैल्यू देखिए, आप ये साइन का ग्राफ हम जनरली जानते हैं कि ये ग्राफ होता है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक टाइम क्या होता है, कैपिटल टी, ये क्या होता है टी बाई टू, ये क्या होता है टी बाई फोर, ये क्या होता है थ्री टी बाई फोर, मतलब T by four, two T by four, three T by four, four T by four, T by four का अंतर चलेगा, इसको बंद कर दो। तो पहले टाइम रखा जीरो, जब आप स्मॉल टी को जीरो करेंगे तो साइन जीरो की वैल्यू जीरो, यानी वोल्टेज कितना हो गया जीरो। जब आप इसको रखेंगे टी बाई फोर, तो जब टी बाई फोर लिखोगे तो ये पाई बाई टू आएगा ना, साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन, तो वी क्या हो गया वी नॉट, ठीक है। फिर आपने रखा टी बाई टू, जब टी बाई टू करेंगे तो टी टी कट जाएगा, टू टू कट जाएगा, साइन पाई आएगा ना, साइन पाई की वैल्यू जीरो, यानी वी कितना हो गया जीरो। इसके बाद कितना रखना है आपको, three T by four, three by four रखेंगे तो साइन टू सेवेंटी आएगा, साइन टू सेवेंटी की वैल्यू माइनस वन, यानी माइनस का वी नॉट। फिर आप रखेंगे टोटल टी, तो फिर क्या हो जाएगा, फिर जीरो, जीरो फिर आ गया, तो आगे फिर वैल्यू रिपीट होनी है। यहीं पे हम फिलहाल इसको स्टॉप कर देते हैं। अब इसका ग्राफ खींचते हैं, ज़रा समझिएगा ग्राफ खींचने का तरीका। अभी ग्राफ खींचिएगा नहीं, हम खींच दें तब आप खींचिएगा। देखो ये हमने मैक्सिमम वोल्टेज फिलहाल अब मान लिया है कि ये मैक्सिमम वोल्टेज इधर है और ये मैक्सिमम वोल्टेज इधर है, इसी के बीच में वोल्टेज वेरी कर रहा है, ठीक है। ये टाइम जीरो है, ये टी बाई फोर है, ये टी बाई टू है, ये थ्री टी बाई फोर है। ये, ये थोड़ा सा ग्राफ ज़्यादा ऊंचा हो गया, यहाँ नीचे ले आओ ना, बहुत दूर तक जाएगा तो इसका ग्राफ का शेप भी बिगड़ जाएगा। देखो ये maximum voltage V naught positive है और यहाँ वी नॉट निगेटिव है, ठीक है। देखिए जब टाइम टी बाई फोर है तो वोल्टेज मैक्सिमम है, जब टाइम टी बाई टू है तो वोल्टेज जीरो है, जब time three T by four है तो वोल्टेज माइनस में है, और जब ये है फिर जीरो हो जाएगा। तो हम इसको ऐसे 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 मिला दें, सही है ना, गलत है? गलत क्या है यही जानना चाहते हैं ना। हम जानते हैं साइन का ग्राफ ऐसे बनता है, तो ये इसमें गलती क्या हम कर गए, ये गलती क्या है? अरे भाई सब रुक जाइए, जैसे समझाना पड़ेगा ना। जैसे किसी ने कहा इंटीग्रल कैसे करें, बोले इंटीग्रेबल करेंगे, काम खत्म, <laughs> करो आगे जो करना हो। क्या गलती मैं कर रहा हूँ यहाँ पर, बता सकता कोई? देखो हैं टी बाई एटो ले ले हो। देखो एक्चुअली में हम बता ही रहे हैं, ये एक लाइन खींचा आपने, आपने ना, तो यानी ये नब्बे, ये यहाँ पर कितना एंगल है, एंगल की बात करिए आप, पूरा एंगल ही ले लो। यहाँ पर एक बना, एक और बना लो डायग्राम, एक और वैल्यू बना लो, इसमें बीच में बनाइएगा, यहाँ पर, यहाँ पर लिखे थे, कोई दिक्कत, जगह नहीं रहे, यहाँ लिखे दे रहे ओमेगा टी, तो ये जीरो और ये यहाँ पर क्या आएगी पाई बाई टू, यहाँ पर क्या आएगा पाई, यहाँ पर क्या आएगा थ्री पाई बाई टू, ये हो जाएगा जी, ए, टू पाई, ठीक है। टाइम लिखो चाहे एंगल लिखो। अगर साइन फोर्टी, ये साइन नाइन्टी है ना, साइन नाइन्टी पे वैल्यू कितनी है वन, तो साइन फोर्टी फाइव कितनी होनी चाहिए, होनी चाहिए ना। तो होता साइन 45 साइन 30 पे वन हो जाता है, हाफ हो जाता है, मतलब 30 पे ही हाफ हो जाता है, और 30 से 90 तक जाने में वैल्यू तब 1 तक पहुंचती है, यानी कि वो कम होने लगती है। मतलब 30 में चेंज यूनिफॉर्म नहीं है। तो ग्राफ यहाँ पर इसीलिए ये इस प्रकार से घूम करके आता है। समझ में आई बात नहीं आई? अभी ना बनाइएगा, आप ग्राफ पहले बना लो तब इसमें प्लॉट करिए पॉइंट्स। आप टाइम प्लॉट करो चाहे एंगल प्लॉट करो, जो आपकी मर्जी वो लिखिएगा। तो ये हम ग्राफ बनाएंगे वी का, ये बाउंड्री देनी पड़ेगी ना, इसी के बीच बनाना है। ये माइनस we not, ये ग्राफ बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर समय दे दें कि क्या दे दें, समय दे दें। ये समय जीरो है, ये टी बाई टू है, ये टी है, यहाँ we not है, यहाँ माइनस we not है। तो ये आपका Alternating Voltage का ग्राफ है। Similar graph will be for I. I का ग्राफ भी ऐसे ही बनेगा। यहाँ पर आप बस वी की जगह आई नॉट कर दीजिएगा और यहाँ पर माइनस आई नॉट कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये ग्राफ बनाइए जरा, और यहाँ पर कितनी हो जाएगी वैल्यू, जीरो, ठीक है, नोट करिए। तो Alternating Voltage का डेफिनेशन लिखो जरा, लिखिए Alternating Voltage. डेफिनेशन अपने आप बना सकते हो ना, जिसकी वैल्यू चेंज हो और एक, एक डेफिनेट टाइम बाद वो अपनी उसी वैल्यू को रिपीट करे। तो देखिए and altern sorry and alternating voltage, अब वोल्टेज बोले या ईएमएफ बोले, दोनों बातें। एंड अल्टरनेटिंग ईएमएफ और वोल्टेज दोनों को लिख दीजिएगा। एंड अल्टरनेटिंग ईएमएफ और voltage is that voltage, is that voltage whose magnitude, whose magnitude changes continuously, whose magnitude changes continuously with time, changes continuously with time and direction reverses periodically, and direction reverses periodically. और ये जो डेफिनेशन हमने लिखी है इसको रटिएगा नहीं, ठीक है, इसको रटिएगा नहीं, इसको याद कर लीजिएगा। अहम, क्या बोल रहा हूँ तो वही भी जा करके <laughs> अरे मतलब समझ लीजिएगा, अपनी भाषा में लिख लीजिएगा। अब जरा समझिएगा, अगर आपको Alternating Current लिखना है और तो आई बराबर वी अपान आर होता है ना, समझिएगा फिजिक्स से मानती है कि वी को किससे आपने डिवाइड किया, आर से, तो आई की वैल्यू we से क्या होगी, कम हो सकती है, ठीक है। तो जब भी एक जगह वी और आई को रिप्रेजेंट करेंगे आप, तो आप वी आई को थोड़ा सा वी से नीचे रखेंगे, ठीक है। ये आई का ग्राफ है। आई को वी के नीचे क्यों रखते हैं, क्योंकि वी डिवाइडेड बाई are है, तो यानी आर से डिवाइड किया तो सिंपल सी बात, थोड़ी आई की वैल्यू कम नहीं।
हमेशा के लिए वैलिड
फिलहाल ये आर मान लेते हैं कि वन के से बड़ा होगा, आर कुछ वैल्यू होगी ना, रेजिस्टेंस जहां पर होगा, ठीक है, नोट करिए।
देखिए अगर प्रूफ आ जाए Alternating Current का, तो वोल्टेज में हमने क्या बताया कि जब कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड में हम रोटेट करते हैं और कॉइल से पास होने वाले मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होता है तो कॉइल अपोज करती है। अपोज करने का तरीका हमने बताया, इलेक्ट्रॉन अपने चार्जेस को करंट फ्लो कराना। तो चार्जेस अगर मूव करेंगे और सर्किट कंप्लीट है तो करंट फ्लो होगा। तो वही we prove करेंगे, बाद में उसको आर से डिवाइड कर दोगे। तो जो आपने अभी प्रूफ किया है ना, V is equal to V naught sine omega T, omega कुछ ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा तो ओमेगा टी, अगर दोनों तरफ आर से हम क्या कर दें डिवाइड, तो I is equal to क्या हो जाएगा, I naught sine omega T, बस ये Alternating Current हो जाएगा। अब क्वेश्चन ये उठता है कि Alternating Current की जरूरत क्या है भाई। हमारे पास डीसी करंट पहले से अवेलेबल थी। डीसी करंट के बहुत भयंकर सप्लायर कौन थे? एडिसन साहब, बहुत रुपया कमाए खूब से, ठीक है। उसमें भाई केमिकल होगा, ये होगा, कुछ खर्चा पानी होगा, पूरा बर्तन होगा, होगा नहीं होगा। तो Alternating Current का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? हैं? टेस्ला साहब, टेस्ला साहब ने। और टेस्ला साहब बहुत गरीब गरीब थे, बताते हैं एडिसन साहब के पास गए थे, बोले अरे साहब हम एक करंट बना सकते हैं, पैसा वैसा नहीं खर्च होगा। बोले अच्छा आ जाओ, और बना दिया उसने। एडिसन को ये लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारे बिजनेस पे गड़बड़ हो जाए, उसको लात मार भगा दिया। बाद में कई जगह ठोकर खाने के बाद उसने अंत में बना ही लिया। अब इसका यूज़ क्या है, क्यों बनाई गई भाई Alternating Current? जब डीसी करंट हमारे पास थी तो Alternating Current का यूज़ क्या है, क्या ज़रूरत हमें? सुनिए ध्यान से, करंट का काम क्या होता है? ये बैटरी है, ठीक है, और बैटरी को आपने क्या किया, एक, एक वायर के एंड्स के बीच में जोड़ दिया। ये वायर है ये भी, ठीक है, तो ये पोटेंशियल डिफरेंस आपने क्रिएट किया। मान लिया 10 वोल्ट की बैटरी है तो ये एंड 10 वोल्ट, ये एंड 0 वोल्ट। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जब, जब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन होगा, कोई दिक्कत है आपको? नहीं, दिक्कत हुआ कर तो उस दिन मत आया करिए, आराम से घर में बैठिए आराम से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ रिक्वायरमेंट उसकी है जो पढ़ना चाहता है। भाई या तो आप बहुत बड़े इंटेलिजेंट हो, तो उसके बावजूद भी, उसके बाद भी आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप थोड़ा सा दूसरों का सहयोग करें, आपसे दूसरों को हेल्प हो, ठीक है। देखिए जब यहाँ पर कोई चार्ज आएगा, वोल्टेज वी है और चार्ज क्यू है, तो उसकी एनर्जी क्या होगी? वी बराबर डब्ल्यू बाई क्यू। एनर्जी क्या होगी? क्यू इंटू वी। तो यहाँ चार्ज की एनर्जी कितनी हो जाएगी? Q into V. अब एनर्जी, आ, मैं एनर्जी वाला यहाँ पहुँच गया जाकर के, यहाँ एनर्जी फिर अरे क्या करिए, थक गए, गड़बड़ हो गया। तो अब क्या किसकी याद आएगी? अम्मा की। अम्मा बोले तो ये बैटरी के पास जाएगा, अम्मा हाँ बड़ी देर भूख लग अम्मा, अरे सुबह तो खाए, अच्छा पापा है तो क्या सुबह तो खा गया था, अम्मा तो फिर खिला देंगी, फिर इनको खिलाया, फिर ये, यही तो क्रम होता है ना। तो इलेक्ट्रॉन को करंट फ्लो कराने के लिए क्या करना पड़ेगा?
पूरा सर्कुलेशन करना पड़ेगा ना। अब एक आध इलेक्ट्रॉन होंगे, करोड़ों इलेक्ट्रॉन होंगे ना, और जब इस तार में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन चल रहे होंगे तो उनमें आपस में कोलिजन भी होगा, रेजिस्टेंस भी होगा, सिंपल सी बात है। तो इससे बचाने के लिए हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं एनर्जी यहाँ से यहाँ तक पहुँचे। पहुँचाने के दो तरीके, आपको क्या घर, घर बन रहा है और नीचे मंजिल पे जो है सबसे नीचे ईंटा आया हुआ है और दस मंजिल चढ़ाना है, तो एक आदमी दस ईंटा ले लेगा और यहाँ से दस मंजिल चढ़ेगा, चढ़ के नीचे उतर के आएगा और तब तक दूसरा लेबर जाएगा, रास्ते में बीड़ी पिएगा और तम्बाकू खाएगा, वो कोलिजन हो गया जा करके। अब तुम तो वेट कर रहे हो कि वो गया था ससुरा, अभी नीचे उतर के नहीं आया, वो तो कोलाइड हो रहा है ना डीसी करंट। तो हमने कहा रुको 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 रुको, ऐसा करो यहाँ से लेकर के दस मंजिल तक सौ लेबर खड़े हो जाओ। हो गए खड़े, तुम ईंटा इनको दो, तुम इनको दो, तुम इनको दो, तुम इनको दो और पहुंचा दो ऊपर। अब अगर कोई भी रास्ते में ईंटा पकड़ करके बीड़ी पीना शुरू करेगा तो ईंटा आगे जाएगा नहीं और तुमको मालूम हो जाएगा ना कि नीचे से सप्लाई नहीं जा रही है, आप पकड़ लोगे जाकर के। बस यही हमने किया। हमने क्या किया, इलेक्ट्रॉनों को, इलेक्ट्रॉनों से हमने कहा कि बहुत तेजी से इधर जाओ, गया, इधर आओ, इधर जाओ, इधर आओ, इधर जाओ, इधर आओ, इधर आओ। अब क्या करोगे, हम तुमसे कहा इधर जाओ, इधर आओ, इधर जाओ, इधर आओ। इनर्शिया की वजह से इलेक्ट्रॉन को दिक्कत होगी ना घूमने में, तो इलेक्ट्रॉन एक ही जगह वो वाइब्रेट करते रहते हैं, वो बगल वाले को अपनी एनर्जी ट्रांसफर करते रहते हैं। वो एनर्जी ट्रांसफर करने का हमारा तरीका वो Alternating Current है। तो फायदा क्या हुआ, एक तो इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ तक दौड़ना नहीं पड़ा, कोलिजन की दिक्कत नहीं है, ठीक है, इसलिए Alternating Current बनाई गई। आप कल्पना करिए अगर डीसी करंट पावर हाउस में बहुत बड़ा बैटरा लगा होता, यहाँ से वहाँ तक का इतना बड़ा बैटरा, वहाँ से दो लाख इलेक्ट्रॉन ज़्यादा कम हो गए, दो करोड़ इलेक्ट्रॉन निकले, तो रास्ते में सप्लाई करोगे ना आप। अभी अब, अब तो खैर सबके यहाँ इन्वर्टर हो गया है, जब बैटरी से लोग बल्ब जलाते थे तो अगर बैटरी से दूर बल्ब लगा दो, छोटा सा बल्ब आता था, अंडे वाला ज़्यादा यूज़ करते थे, हम भी पहले पढ़ाते तो वही वाला यूज़ किए थे, शुरुआत मेरी उसी से हुई थी। हैं नहीं, अब येलो आने लगे हैं, तो येलो नहीं, वही वही सफ़ेद वाला येलो है, पीला, येलो को पीले तो कहते हैं, मतलब तुम पीला कहते हो, हम येलो कहते हैं। और अरे सफ़ेद बल्ब एक होता था, अब अगर बैटरी से दूर लगाओगे तो बैटरी वहाँ तक करंट ले जाएगी, वो डिम हो जाएगा। तो क्या करते थे, वहीं बैटरी रखते थे, वहीं बैटरी का एक बॉक्स बनाते थे, उसी बॉक्स में डंडा निकालते थे, ऐसे ऐसे हैं, ऐसे के उसमें अटैची टाइप की, ऐसे डोलची टाइप की, और उसी में बल्ब जलाते थे। तो डीसी को वहाँ से यहाँ तक आने में दिक्कत होगी ना, तो ये एसी बनाने का मकसद था, ठीक है। और इसमें खर्चा कुछ नहीं, क्या करना था, एक कॉइल ले ली और कॉइल को रोटेट कराना है, और रोटेट कराने का तरीका क्या होता, कुछ नहीं, रोटेट करने का तरीका है एक, भाई एक कॉइल आपने बनाई इस प्रकार से, एक कॉइल आपने ऐसे बनाई, और कॉइल को आपने क्या किया, इस प्रकार से एक रोटर लगा दिया उसमें रोटेट करने के लिए, जैसे पंखा होता है ऐसे घुमाने के लिए रोटर लगा दिया, और ये आपने टरबाइन लगा दी उसमें। अब टरबाइन को घुमा दीजिए। टरबाइन को घुमाने का तरीका क्या होता है, आप उसमें पानी डाल दीजिए बहुत तेज़ी से। तो हमने क्या किया, डैम में पानी भरा और पानी ऊपर ले गए डैम में, ऊपर से पानी फेंक दिया नीचे, और नीचे आया तो पंखा एक ये टरबाइन वाला मतलब एक फ़ैन लगा था, और फ़ैन पे पानी पड़ा तो फ़ैन को घुमा दिया, और फ़ैन घुमा तो कॉइल घूमी, और कॉइल कहाँ रखी थी, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, तो फ्लक्स चेंज हुआ और अपने आप करंट जनरेट होना शुरू हो गई। कॉइल रुक गई तो क्या नुकसान हो गया कॉइल का, कुछ नहीं, ठीक है। हमने कुछ नहीं किया, पानी उबाला, खूब कस की हीट जनरेट की, उससे एक स्टीम बनाई, स्टीम डाल दी उठा करके, थर्मल एनर्जी बना दी हमने, ठीक है। हमने एक यूरेनियम लिया एक बॉक्स में, यूरेनियम को ब्लास्ट करा दिया, वहाँ से बहुत स्टीम बनी, उस स्टीम को डाल दिया, न्यूक्लियर एनर्जी हो गई जा करके। हमने क्या किया, चाचा आए थे, कहें चाचा चाय बना रहे हैं तब तक पंखा चलाओ, हमने एक हैंडल वाला पंखा लगा दिया, साइकिल में लगा दिया, और साइकिल चलाने लगे, और साइकिल के पहिए से उसको जोड़ दिया, साइकिल के पहिया घूमने लगा, बस बढ़िया, चाची के सामने बैठा दिया पंखा, आ हा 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 वारा मेरा तुम्हारा चाचा मेरा पति सो स्वीट, हवा लग रही है, हो गया। आपने देख, अभी तो नहीं देखा होगा, अब तो इलेक्ट्रॉनिक हर चीज़ आ गई है। पहले साइकिल में आगे एक लगाते थे लाइट, और लाइट को चलाते कैसे थे, पीछे एक लगा था डायनेमो, और डायनेमो का जो घुमाने वाला सिस्टम था वो आपके पहिए से लगा होता था। तो साइकिल चलाओगे तो साइकिल का जो टायर होता था, टायर से ऐसा कुछ सिस्टम था कि वो चीज़ ऐसे घिसेगी और घूमेगी और आराम से लाइट चलेगी। क्यों पुल से उतरेंगे तो लाइट नहीं चलेगी पहिया नहीं तो पुल से उतरेंगे तो ये जानते हो कैसे उतरेंगे, ये उतरेंगे, अब बोले उतरना ही है तो काहे के लिए साइकिल चलाएंगे, साइकिल उठाएंगे और कंधे उठा लेंगे और पैदल निकल आएंगे जा करके। अरे भाई तो लाइट क्यों नहीं जलेगी, तो, तो तेज जलेगी, ठीक है। तो ये भी तरीका आपका है, समझ में आई बात नहीं आई। तो इसमें क्या नुकसान हो गया। अब इसकी एक फ्रिक्वेंसी है, आपके इंडिया में जो फ्रिक्वेंसी है फिफ्टी हर्ट्स है, कितनी है, फिफ्टी हर्ट्स है, ये, ये फिक्स हर्ट्स है। आपका जो वो डायनेमो चलता है वो फिफ्टी हर्ट्स उसकी फ्रिक्वेंसी है,
इतना ही घूमेगा।
फिफ्टी हर्ट्स ही उसकी फ्रिक्वेंसी है। अमेरिका में साठ है, कहीं सत्तर है, कहीं पे सौ भी है, कहीं पे कम भी है, फिफ्टी हर्ट्स आपके इंडिया की है।
कम ज़्यादा कर दिया तो सही है।
हाँ, फिर पूरे, पूरे वर्ल्ड, पूरे इंडिया कम करो, फिर पूरे इंडिया कम करेंगे ना। जो लाइट बनती है ना वो फिफ्टी हर्ट्स पे है, और जितनी भी लाइट, एक मिनट, जितना भी सप्लाई पूरे इंडिया में तारों द्वारा हो रही है, एक साथ लाइट मैक्सिमम होती है, एक साथ कम होती है। ऐसा नहीं एक साथ Alternating Current चलती है, ऐसा नहीं हो रहा है कि आपके तार में कम ज़्यादा उधर, ना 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 ना, अगर तार जुड़े हैं आपस में तो एक साथ करंट ऊपर पूरे इंडिया में जहाँ जहाँ जुड़ा हुआ है एक साथ कम होगा, नहीं तो दिक्कत होगी, इधर इधर अधिक इधर कम घुस जाएगी दूसरे पावर हाउस में, ब्लास्ट वहाँ पर ख़राब हो जाएगा। तभी तो कभी कभी ग्रिड फेल हो जाता है, नुकसान हो जाता है। तो समझ में आया, जब हम जनरेटर पढ़ाएंगे तो वहाँ बताया जाएगा कि टू फेज जनरेटर क्या होता है, थ्री फेज क्या होता है। तो अल्टरनेटिव का कंसेप्ट समझ में आ गया, ठीक है।
देखिए इस डेफिनेशन को करने के पहले तो इक्वेशन करंट का आपने देखा I naught sine omega t, और वी के लिए क्या था, वी बराबर V naught sine omega t. इसी इक्वेशन से निकालेंगे। आपको याद हो तो एलेवेंथ क्लास में आपने सिंपल हार्मोनिक मोशन पढ़ा था, वहाँ पे एस एच एम का जो डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन था वो y is equal to A sine omega t था और y is equal to A cos omega t भी था वहाँ पर, दोनों थे। फिलहाल हम साइन की बात कर रहे हैं। तो नंबर वन लिखिए मैक्सिमम वैल्यू और peak value. Number one maximum value और पीक वैल्यू, पीक वैल्यू और एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड डेफिनेशन लिखवा नहीं रहा हूँ मैं, समझा रहा हूँ। डेफिनेशन इसी वर्ड में छुपी हुई है कि in alternating current the maximum value of current obtained in the circuit is known as peak value. यहाँ पर पीक वैल्यू क्या है? आई नॉट। तो I naught is the peak value for the current और V naught is the peak value for voltage. और न कहिए एंड कहिए, वी नॉट का अलग केस है। तो ये मैक्सिमम वैल्यू हो गई। दूसरा है पीरियोडिक टाइम। पीरियोडिक टाइम नाम से लग रहा है कि जितने टाइम में वो कॉइल अपना एक कंप्लीट रोटेशन कंप्लीट करती है। ये जो इक्वेशन है इसमें किसके पास पीरियोडिक टाइम छुपा हुआ है? ओमेगा के पास। तो ओमेगा इज इक्वल टू क्या होगा? टू पाई बाई टी। तो टी की वैल्यू क्या होगी? टू पाई बाई ओमेगा। ठीक है, बता सकते कहाँ से आया ये भाई साहब? क्या आया कहाँ से formula? Two pi by T कहाँ से आया भाई?
फ्रीक्वेंसी वाले से आया सर।
कहाँ से?
अरे ओमेगा होती है ना टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी और फ्रीक्वेंसी का।
हाँ तो कहाँ से आया भाई? तो वो तो फ्रिक्वेंसी इसलिए होती है कि वन अपॉइंट टी फ्रिक्वेंसी होती है।
अरे वो ओमेगा are वाले रिलेशन से आया है सर।
कहाँ से आया?
ओमेगा is equal to
हाँ, ओमेगा इज इक्वल टू होता है theta upon T, rate of change of angular displacement. इसके इस एंगुलर, जब हम एक टाइम पीरियड लेंगे टोटल, तो टोटल एंगल कितना होगा?
time period में टू पाई
टू पाई, वहाँ से आया है। नेक्स्ट है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी को वैसे तो एन से डिनोट करते हैं, लाइट के लिए म्यू का इस्तेमाल किया जाता है, लाइट के ज़्यादातर म्यू का इस्तेमाल करते हैं। हम यहाँ एन का इस्तेमाल चूँकि ज़्यादातर केसेस में किसके लिए कर रहे हैं? For the number of turns, तो इसलिए हम यहाँ एन नहीं लिखेंगे, हम फ्रीक्वेंसी के लिए एफ लिखेंगे। F is equal to reciprocal of time period, यानी ओमेगा अपान टू पाई, ये फ्रीक्वेंसी हो गया।
लिख दीजिए the frequency in the domestic alternating current is 50 cycle per second. Note, note लगा दीजिएगा, the frequency of the domestic alternating current in India is 50 cycle per second. America में 60 है। हमारा जो जनरेटर है वो 3000 रोटेशन पर मिनट चलता है।
Frequency of domestic cycle.
डोमेस्टिक में जो मतलब यूज हम करते हैं उसकी बात हो रही है। भाई डोमेस्टिक इसलिए कहा कि भाई मान लिया हमको कोई एक प्रैक्टिकल करना है, वहाँ ज़्यादा चाहिए तो आप जनरेट कर लीजिए, लेकिन जो हमारी सप्लाई होती है, ठीक है। तो ये आपकी आज की किस्त है। इसके बाद देखो करंट बार बार चेंज हो रही है, तो हमको पूरी कंप्लीट साइकिल के लिए एवरेज करंट चाहिए, ठीक है। फिर इसकी एवरेज करंट कैसे निकाली जाए, तो एवरेज करंट निकालने का मैं फार्मूला तो अभी नहीं प्रूफ करने जा रहा हूँ, मैं ज़रा मोटा मोटा आइडिया दे देता हूँ। देखिए, नहीं फॉर कंप्लीट साइकिल जीरो होगी ना। देखिए हमको अगर एवरेज करंट की वैल्यू चाहिए तो एवरेज करंट की वैल्यू ये पॉजिटिव है ये निगेटिव है, तो एवरेज कितना हो गया, जीरो। अब किसी करंट लग गया वो तो मर गया, और तुम कहो एवरेज करंट तो जीरो थी, मर कैसे गया, करंट तो जीरो थी, किताब में पढ़ा हमने, तो देखो लिखा जीरो, दिखा दिया किताब आकर के, मर भी गया बता रहे हो जीरो। वो एवरेज करंट जीरो इसलिए आपने कहा कि जितने इलेक्ट्रॉन उधर गए उतने इलेक्ट्रॉन वापस आ गए, ठीक है। जब वो उधर गए थे तभी वो <laughs> सामने वाला चला गया था, और जब उधर आए थे तब भी वो उनकी ऐसी तैसी कर गया था। मतलब जाते वक्त भी उनकी ऐसी तैसी किया और आते वक्त भी उनकी ऐसी तैसी किया, और फिर आके बैठ गया, बोले हम तो ऐसा यहाँ बैठे, हमने तो कुछ किया ही नहीं। गाँव में कहा जाता है जैसे, अ, बिल में घुस के नहीं होता, सांप बिल में गया चुपचाप काट फिर अंदर घुस गया जाकर के, वही Alternating Current करती है। तो एवरेज इसकी वैल्यू निकालने का तरीका क्या होता है, सावधान। हम क्या करेंगे भाई, जैसे करंट ये फ्लो हो रही है, ठीक है, ज़रा समझिएगा, ये करंट काम करती है, आप जानते हैं आई स्क्वायर आर पावर होता है इसका, काम करती है ना। आपने कोई काम कराया, आपने कोई वर्क किया, हीट जनरेट की, और अब अगर हम आपसे कहें कि बताइए इस हीट जनरेट में कितनी करंट यूज़ किया आपने, नहीं बता सकते, क्योंकि करंट तो आपकी क्या हो रही है, इतनी हो रही है ना, चेंज हो रही है बार बार, नहीं बता सकते ना। तो हम जानते हो क्या करेंगे, उतना ही काम डीसी से करा लेंगे, उतना ही काम डीसी से करा लेंगे। अब मान लिया हमें 50 जूल वर्क करने के लिए डीसी 5 एम्पियर यूज होती है, 50 जूल वर्क करने के लिए डीसी करंट कितनी यूज होती है, 5 एम्पियर यूज होती है। फिर हम इस करंट से उतना ही वर्क कराएँगे 5 जूल का, तो 5 जूल करा लेंगे, जितनी करंट होगी उसका नाम क्या देंगे, 5 जूल कर देंगे, 5 एम्पियर कर देंगे। भैया ये जो वर्क कर रही है ये उसी 5 एम्पियर के बराबर है, तो इसका भी नाम वही दे देंगे। तो हम डीसी से वर्क कराएँगे और इससे वर्क कराएँगे, बाद में कहेंगे जो डीसी की वैल्यू 5 जूल करने के लिए होती है उतनी ही एसी यहाँ पर यूज़ हो रही है, ठीक है। तो ये इसकी एवरेज वैल्यू निकालने का तरीका होगा। अब तरीका जब होगा तब बात करेंगे, इसको पढ़ लीजिएगा, टॉपिक ठीक ठाक है, ध्यान रखिएगा, ठीक।